Hello everyone, I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। वैसे तो आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी SP Bakshi की वोकैब सीरीज़ चल रही है, बट जो लोग नए हैं उनके लिए थोड़ा सा बता देती हूँ कि मैंने SP Bakshi की वोकैब सीरीज़ स्टार्ट की थी। उसमें भी सबसे पहले हम वन वर्ड्स कर रहे हैं, जिसकी दो क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और इस सीरीज़ में हम SP Bakshi की सारी वोकैब कवर करेंगे, तो आपकी सारी की सारी वोकैब यहाँ से प्रिपेयर हो जाएंगी। और इसके अलावा एक बात और, मैं तो अपनी तरफ से अपना काम कर रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, अच्छे से समझा रही हूँ, बट आपको खुद भी उसे पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि मैंने पढ़ा दिया और बस मेरे पढ़ाने से आपका हो जाएगा। जो मैं पढ़ा रही हूँ एक बार आप उसे पढ़िए और उसके बाद आप उसे खुद से रिवाइज़ कीजिए। जब आप उसे कई बार रिवाइज़ करेंगे तब फिर वो आपको अच्छे से याद हो जाएगा, फिर वो आपको हमेशा के लिए परमानेंट वाला याद हो जाएगा। तो थोड़ी मेहनत मैं कर रही हूँ, थोड़ी आप लोग भी कीजिए, और फिर जो है आपको वोकैब से बिल्कुल भी डर नहीं लगेगा। सारी की सारी वोकैब बिल्कुल आपको एकदम अच्छे से लर्न हो जाएगी। मान लो एग्जाम में कोई ऐसा वन वर्ड आ गया या ईडियम आ गया जो आपको नहीं भी आता है, तो होता क्या है, आपने इतने ज़्यादा पढ़ रखे होते हैं कि ऑप्शन देख के आपको ये समझ में आ रहा होता है कि ये वाला तो इसका नहीं है, ये क्योंकि ये वाला तो किसी और का था, तो इससे आपको याद आ जाता है कि ये तो एलिमिनेट हो गया, ये एलिमिनेट हो गया। तो कई बार आप एलिमिनेशन के प्रोसेस से भी सही आंसर तक पहुंच जाते हैं। इसलिए अच्छे से पढ़िए, दोनों लोग अपनी अपनी मेहनत करते हैं, मैं अपनी पढ़ाने वाली और आप अपनी पढ़ने वाली, ठीक है। तो चलिए अब अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं।
आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है आइकोनोक्लास्ट। आइकोनोक्लास्ट मीन्स होता है one who is breaker of images and traditions, मतलब कि किसी बुरी विचारधारा या किसी गलत परंपरा का खंडन करने वाला। कोई ऐसा व्यक्ति जो जहाँ पे कहीं कुछ गलत हो रहा हो उसका खंडन करे, उसका विरोध करे, ठीक है, उस व्यक्ति को हम लोग आइकोनोक्लास्ट बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा, अगला वर्ड है हमारा इलिटरेट। इलिटरेट मीन्स तो हो गया अनपढ़ व्यक्ति, कोई ऐसा व्यक्ति जो पढ़ना लिखना ना जानता हो, one who does not know reading और राइटिंग, ठीक है। इसका एंटोनिम क्या होगा, इसका एंटोनिम हो गया लिटरेट, ठीक है, जो पढ़ा लिखा व्यक्ति हो। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इमिग्रेंट। इमिग्रेंट मीन्स होता है a person who comes to a country from his own country for settling, यानी कि कोई व्यक्ति जो किसी कंट्री में आके बस जाए उसे हम लोग इमिग्रेंट बोलेंगे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इम्प्रेग्नेबल। इम्प्रेग्नेबल मीन्स होता है that can not be entered by force, ठीक है, अभेद्य जगह, ठीक है, जिसे भेदा ना जा सके। जैसे कि अभिमन्यु चक्रव्यूह में फंस गया था तो उसके लिए वो चक्रव्यूह कैसा हो गया था, इम्प्रेग्नेबल, ठीक है, अभेद्य हो गया था।
तो जिसे जीता ना जा सके, जिसे भेदा ना जा सके, वो हो गया इम्प्रेग्नेबल। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा। अगला वर्ड है हमारा इम्पोस्टर। इम्पोस्टर मीन्स हो गया बहरूपिया। ठीक है, one who pretends to be somebody else, कोई ऐसा व्यक्ति जो ना हो वो वो बनने का नाटक कर रहा हो। ठीक है, अगला वर्ड है हमारा इनडिफैटिगेबल। इनडिफैटिगेबल मीन्स होता है one who does not tire easily, ऐसा व्यक्ति जो आसानी से थकता ना हो। ठीक है, जिसके अंदर बहुत क्षमता हो, जो बहुत सारा काम कर ले और वो बिल्कुल भी थके ना। ठीक है, वो हो गया इनडिफैटिगेबल। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा। अगला वर्ड है हमारा इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट वो व्यक्ति होता है जो अपने आप को सही, अपने आप को दूसरों के सामने ज़्यादा एक्सप्रेस ना करे। ठीक है, one who does not express himself freely, जो अपनी बातें अपने तक ही रखे। ठीक है, सबके सामने उसको डिस्क्लोज करना अच्छा ना लगता हो। ठीक है, वो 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 पर्सन हो गया इंट्रोवर्ट पर्सन। अगला वर्ड है हमारा इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट वो होता है a person who is unable to pay his debts. हम लोगों ने अपनी परसों की क्लास में शायद देखा था बैंकरप्ट। तो बैंकरप्ट और इंसॉल्वेंट मैंने उस दिन भी बताया था, दोनों सिनोनिमस होते हैं। कोई ऐसा व्यक्ति जो अपने डेट्स ना चुका पाए। नेक्स्ट वर्ड है हमारा आइटिनरेंट। आइटिनरेंट वो होता है जो इधर उधर भ्रमण करता हो। ठीक है, घूमने वाला, one who journeys from place to place. ठीक है, बंजारा। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इनविंसिबल। इनविंसिबल मीन्स हो गया one too strong to be defeated, कोई ऐसा व्यक्ति जिसे हराया ना जा सके। जैसे कि एक बुक है Genghis Khan and invincible ruler of Mongol empire. Genghis Khan था ना पहले समय में एक राजा मंगोल एम्पायर का, तो उसके ऊपर एक बुक लिखी गई है। तो ऐसा राजा या ऐसा व्यक्ति जिसे जीता ना जा सके, तो वो कैसा हो गया, वो हो गया इनविंसिबल। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इनवल्नरेबल। इनवल्नरेबल होता है कोई ऐसा व्यक्ति जिसे नुकसान ना पहुंचाया जा सके, ठीक है, जिसे घायल ना किया जा सके, one that can not be harmed, जिसे ईजिली इफेक्ट ना किया जा सके। नेक्स्ट वर्ड है हमारा लिबर्टिन। लिबर्टिन होता है कोई दुराचारी व्यक्ति, ठीक है, कोई अनैतिक व्यक्ति, a person who leads an immoral life. Next word है हमारा मार्टियर। मार्टियर होता है शहीद, ठीक है, जब कोई किसी अच्छे काम के लिए जिसकी मृत्यु होती है, जैसे लोग कई देश के लिए शहीद हो जाते हैं, जो बॉर्डर पे हमारे जवान होते हैं, one who dies for a noble cause, जिस व्यक्ति की किसी अच्छे काम के लिए, किसी नेक काम के लिए मृत्यु हो, तो उसे हम लोग बोलते हैं मार्टियर। नेक्स्ट वर्ड है हमारा मर्सिनरी। मर्सिनरी होता है one who does something for the sake of money, कोई ऐसा व्यक्ति जो पैसे के लिए, पैसे के लालच में कोई काम करे। लोग बोलते हैं ना कि ये तो भाड़े के टट्टू हैं, ठीक है, जो पैसे के लिए कोई काम करे, वो हो गया मर्सिनरी। नेक्स्ट वर्ड है हमारा मिसेंथ्रोप।
मिसेंथ्रोप होता है वन हु हेट्स मैनकाइंड, ठीक है, जो ऐसा व्यक्ति जो मानवता से घृणा करता हो उसे हम लोग बोलते हैं मिसेंथ्रोप। इसका एंटोनिम क्या हो गया? फिलेंथ्रोपिस्ट। मिसेंथ्रोप हो गया जो मानवता से घृणा करे और फिलेंथ्रोपिस्ट हो गया जो मानव जाति से प्रेम करे, वो हो गया हमारा फिलेंथ्रोपिस्ट। नेक्स्ट वर्ड है हमारा मिसोगैमिस्ट। मिसोगैमिस्ट होता है one who hates the institution of marriage, उसे विवाह की परंपरा में कोई यकीन ना हो, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं मिसोगैमिस्ट। नेक्स्ट वर्ड है हमारा मिसोलॉजिस्ट। मिसोलॉजिस्ट होता है वन हु हेट्स नॉलेज, कोई ऐसा व्यक्ति जो नॉलेज से, जो ज्ञान से घृणा करता हो, ठीक है, वो हो जाता है हमारा मिसोलॉजिस्ट। और इसका एंटोनिम क्या हो गया? बिब्लियोलॉजिस्ट। बिब्लियोलॉजिस्ट कौन होता है? जो बुक से प्रेम करता हो, जिसे बुक्स पढ़ना पसंद हो, वो हो गया हमारा बिब्लियोलॉजिस्ट। और मिसोलॉजिस्ट हो गया जो ज्ञान से घृणा करता हो। नेक्स्ट वर्ड है हमारा नेमसेक। नेमसेक मीन्स होता है a person having the same name as another, मतलब कि एक ही नाम के दो आदमी, तो उसे हम लोग बोलते हैं नेमसेक। नेक्स्ट वर्ड है हमारा नार्सिसिस्ट। नार्सिसिस्ट होता है वो पर्सन जो सिर्फ अपने आप से प्यार करता हो, ठीक है, लवर ऑफ सेल्फ, अपने आप से प्यार करने वाला। और नार्सिसिज्म वैसे एक बीमारी भी होती है जिसकी वजह से इंसान अपने आप को सबसे अलग और अच्छा समझने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा नॉविस। नॉविस मीन्स होता है one who is inexperienced in anything, कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी काम में इनएक्सपीरियंस्ड हो, ठीक है, उसे उसका ज़्यादा एक्सपीरियंस ना हो, ज़्यादा ज्ञान ना हो, नौसिखिया व्यक्ति, उसे हम लोग बोलते हैं नॉविस। अगला वर्ड है हमारा न्यूमिस्मेटिस्ट। न्यूमिस्मेटिस्ट होता है वन हु कलेक्ट्स कॉइन, कोई ऐसा व्यक्ति जिसे कॉइन्स कलेक्ट करने का शौक होता है, उसे हम लोग न्यूमिस्मेटिस्ट बोलते हैं। अगला वर्ड है हमारा ओमनिवरस। ओमनिवरस होता है वन हु ईट्स एवरीथिंग, ऐसा व्यक्ति जो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों खाता हो, उसे हम लोग ओमनिवरस बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ऑप्टिमिस्ट। ऑप्टिमिस्ट मीन्स होता है आशावादी व्यक्ति, जिसके जो हमेशा ऑप्टिमिस्टिक रहता हो, ठीक है, a person who looks at the bright side of things, आशावादी व्यक्ति कि अगर कुछ भी उसके साथ हो रहा है तो वो उसकी अच्छी साइड देखेगा कि नहीं इसमें कुछ अच्छा छुपा होगा, ठीक है, तो उन्हें हम लोग बोलते हैं ऑप्टिमिस्टिक पर्सन। अगला वर्ड है हमारा ऑर्फन। ऑर्फन मीन्स होता है one who has lost one's parents, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पेरेंट्स की डेथ हो गई हो, जिसके मदर फादर की डेथ हो गई हो, उसे हम लोग ऑर्फन बोलते हैं। इस तरह से हम लोगों ने अपने इस सेशन में वन वर्ड्स डिनोटिंग पर्सन्स में ओ तक का पार्ट कवर कर लिया है। आई होप आपको सब अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई डाउट और परेशानी नहीं होगी। तो कल हम इसी के आगे से पढ़ेंगे। आज आप इसी को अच्छे से पढ़िएगा और जो लास्ट दो क्लास हैं उन्हें भी अच्छे से रिवाइज़ कीजिएगा, तो आप, तो आपका साथ साथ सारा प्रिपेयर होता चलेगा। आज जो मैंने पढ़ा है वो पढ़िए, पहले जो पढ़ चुके हैं उसे भी रिवाइज़ कीजिए, तब आपको बिल्कुल पक्का वाला याद हो जाया करेगा, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं अपने अगले सेशन में।